स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel A two B two study पर। दोस्तों, UP Scholarship का डेट जो है वो ऑलरेडी बीत चुका है। हालांकि हमने इसके लिए ऑलरेडी एक वीडियो बनाकर आपको सभी को बता दिया था कि जो डेट है Scholarship के लिए वो ज़रूर बढ़ेगा, इसकी हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि डेट बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और डेट कब तक बढ़ेगा, यानी किस डेट को डेट एक्सटेंड हो सकता है या बढ़ सकता है, इसके बारे में भी हमने पिछली वीडियो में बता रखा था। पर बहुत सारे आप सभी के कमेंट आ रहे थे कि सर डेट कब बढ़ेगा कब बढ़ेगा, तो हमें लगा कि शायद आप सभी के अंदर अभी भी कोई डाउट है कि आपको कंफर्म नहीं है कि डेट हाँ इस दिन बढ़ेगा या फिर किस दिन बढ़ेगा, तो इसके लिए हमने ये छोटी सी वीडियो लाना सोचा। दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि अभी भी बीए, बीएससी, बीएड वाले छात्रों का, इसके साथ साथ पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स का, आईटीआई के स्टूडेंट का, यानी तमाम कोर्सों में अभी भी प्रवेश की प्रक्रिया चल ही रही है। और इस बीच Scholarship का बीच में ही बंद हो जाना, इसका संकेत ये है कि सरकार चाहती है, UP Scholarship जो है ये चाहता है कि जितने छात्रों ने रजिस्ट्रेशन कर रखा है ऑलरेडी, जिन्होंने फॉर्म को फिल कर रखा है, पहले उनकी जो Scholarship है वो पहले दे दी जाए, इसके बाद पोर्टल को फिर से चालू कर दिया जाएगा। और जो भी छात्र Scholarship फॉर्म नहीं भर पाए होंगे वे Scholarship का फॉर्म फिर से भर पाएंगे, वे न्यू रजिस्ट्रेशन वगैरह कर पाएंगे। तो इसके लिए मैंने आपको एक्सपेक्टेड डेट जो है वो बता रखा था, पंद्रह से बीस नवंबर के बीच में आप सभी के जितने भी कॉलेज हैं, तमाम अलग-अलग कोर्स के लिए, सभी कोर्स के जो कॉलेजेस हैं उनके लिए डेट निर्धारित किया गया था कि पंद्रह से बीस नवंबर के बीच में उन सभी कॉलेज को अपना अपना डाटा जो है वो छात्रों के डाटा को कॉलेज में फॉरवर्ड करें। ठीक है, आगे जो है वो यूपी बोर्ड को अपना अपना जो डाटा है कॉलेज का, छात्रों का Scholarship के लिए वो फॉरवर्ड करना है। तो दोस्तों, एक्सपेक्टेड डेट की अगर हम बात करें तो पंद्रह से बीस नवंबर के बाद, यानी बीस नवंबर के बाद ही जो UP Scholarship का पोर्टल है दो हज़ार बाईस में नए छात्रों के लिए, या फिर जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं कर सका या फिर रजिस्ट्रेशन कर रखा भी है और वो फॉर्म को कॉलेज में सबमिट नहीं कर पाए, तो उन सभी छात्र छात्राओं के लिए जो डेट है, एक्सपेक्टेड डेट की मैं बात कर रहा हूँ, वो बीस नवंबर के बाद कि, किसी भी दिन कभी भी आपका जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया जा सकता है। और जैसे ही इसका कोई ऑफिशियल न्यूज़ आता है हम आपको चैनल पर सबसे पहले अपडेट करेंगे, जैसा कि हम आपको पहले भी करते आए हुए हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, अगर ये वीडियो आप पहली बार हमारे चैनल पर देख रहे हैं, तो एक छोटा सा काम करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। दोस्तों इससे होगा क्या, जैसे ही हम नई नोटिफिकेशन का वीडियो अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा और आपको ये जानकारी हो जाएगी, आपको ये पता चल जाएगा कि हाँ जो UP Scholarship का डेट है वो एक्सटेंड हो गया है। दोस्तों इससे अलावा आपको कोई भी जानकारी चाहिए, आपको कोई भी ज़्यादा अपडेट चाहिए या फिर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया हुआ है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.